शुगर जो है ना, वो बीमारी नहीं है, वो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है। उसमें क्या होता है, हमारी, मैंने आपको बताया ना कि हमारी बॉडी में हर हिस्सा हर उस पर काम करता है। अब पेनक्रियाज है, हम कुछ भी खाना खा रहे हैं वो इंसुलिन को रिलीज कर रहा है, लेकिन उसकी एब्जॉर्प्शन नहीं हो रही। लेकिन हम टाइप वन को खत्म नहीं कर सकते, टाइप टू को हम इजीली रिवर्स कर सकते हैं। टाइप वन में आपके पेनक्रियाज में जो बीटा सेल होते हैं वो बना ही नहीं रहे, तो आपको एक्सटर्नल देना पड़ेगा, मतलब बॉडी जब आपकी बनी तो वो बन ही नहीं पाए। लेकिन आप जो भी इंसान है जिसे शुगर है, आप आराम से उसे खत्म कर सकते हो, वो भी छह महीने से एक साल में। उसमें एक सिंपल रूटीन है, आप लोग अपने घर में भी बताना। हमें वहम डाल दिया जाता है कि फल मत खाओ शुगर बढ़ जाएगी। फल कभी शुगर नहीं बढ़ाते, वो नेचुरल शुगर है कभी भी, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है आपको लाइफस्टाइल चेंज करना। सुबह उठ के घूमो। अब जैसे ओस पड़ना शुरू हो जाएगी, इतना घास है, वो तो हर इंसान को चलना चाहिए। लगभग 10 मिनट ओस पे नंगे पांव चलो डेली, आई साइट इंप्रूव करेगा। DIABETES वालों को कुछ टाइम के बाद रेटिनोपैथी डेवलप होती है, ब्लर विजन आना शुरू हो जाता है, कुछ को तो कैटरेक्ट डेवलप हो जाता है, यहाँ से आंखें इतनी मोटी मोटी हो जाती हैं। आप ओस पे चलना शुरू करो, आटा चेंज कर दो, गेहूं को बिल्कुल छोड़ दो अपनी डाइट से। अब ज्वार, पहले आपने देखा पहले के टाइम में लोग क्या होते थे, सर्दियां आती थी तो मक्की ज्वार बाजरा खाते थे, ठीक है, मौसम के अनुसार वो अपना पूरा फसलें चेंज करते थे, इसीलिए तो ऋतु के अनुसार होता था। अब क्या हो गया, जो मन करता है जिस ऋतु में सर्दियां हैं, साग का सीजन है, लेकिन हमारा किसी और सीजन की सब्जी खाने का मन कर रहा है, हम वो लाते हैं। ऋतुचर्या इसीलिए बताई गई थी और उसके अनुसार सब्जियां बताई गई थी। तो जो डायबिटिक पेशेंट है, अगर जो हमारी छह ऋतुएं बताई गई हैं, अगर वो ऋतुओं के अनुसार भी खाना खाना शुरू कर दे, जैसे सर्दियां आ रही हैं, साग का सेवन, पालक, बथुआ इनटेक करना स्टार्ट कर दे, रेगुलर बेसिस पे मेथी दाना खाना शुरू कर दे, गेहूं को बिल्कुल एलिमिनेट कर दे, और सिर्फ जब भी आपको दिन में टाइम मिले उठो और सौ कदम चल लो, जब भी टाइम मिले सौ कदम चल लो। विद इन सिक्स मंथ आप अपनी ना शुगर को रिवर्स कर दोगे। बस खाने का रूटीन होना चाहिए कि आपको सूर्य उदय से लेके सूर्य अस्त तक खाना खाना है। ऐसे ऐसे पेशेंट्स मैंने देखे हैं जो बिल्कुल इंसुलिन डिपेंडेंट थे, ट्वेंटी यूनिट्स ले रहे हैं, फोर्टी यूनिट्स तक ले रहे हैं, उनमें आप इंसुलिन को भी विड्रॉ कर सकते हो। लेकिन एक मैं आपको बताती हूँ, इसमें एक रेमेडी है जो मैं सारे पेशेंट से हमेशा फॉलो करवाती हूँ। एक टमाटर लेना है आपको, उसका बीज निकाल देने हैं, उसके छोटे छोटे टुकड़े करके, टमाटर मीडियम साइज होना चाहिए लगभग इतना, और आधा कप पानी में उसको ग्राइंड कर लो, बिल्कुल पतला बना लो। फिर आपने उसमें कुछ भी ऐड नहीं करना, नमक कुछ भी नहीं, और उसको पियो। और उसको पीने के बाद ना आधे घंटे तक आपको कुछ खाना पीना नहीं है। देखिए सबसे पहले तो ना आपको ये समझना जरूरी है, कैंसर किसी चीज के खाने से या ना खाने से नहीं होता है। कैंसर एग्जैक्टली क्या है?
आपकी बॉडी को कहीं कहीं पे एक चीज़ की ज़रूरत थी, आपकी बॉडी ने दस बना दी। जहाँ दस की ज़रूरत थी, हज़ार बना दी, हज़ार की थी, लाख बना दी। उसकी मल्टीप्लिकेशन इतनी फास्ट होती है, आपकी बॉडी का इम्यून रिस्पॉन्स खुद के इम्यून सिस्टम को ही खराब करना शुरू होता है, उसका डिफेंस मैकेनिज्म काम नहीं करता। दैट इज़ कैंसर जो हम शराब से बोलते हैं, जो हम सिगरेट से बोलते हैं, वो बहुत अलग चीज़ है। कोई भी इंसान है, चेन स्मोकर है, क्रॉनिक टाइम से तो उसके फेफड़े कुछ टाइम के बाद जो हम मूवीज़ में देखते हैं टार बनना, तो वो एक टाइम में कैंसीरियस ग्रोथ कर देता है, कैल्सिफिकेशन हार्ड करने लग जाता है। जो बंदा ड्रिंक कर रहा है बहुत सालों से, ठीक है, लिवर सिरोसिस की कंडीशन वहाँ पे डेवलप हो गई, तो वो एक टाइम के बाद खत्म है, लिवर काम करना बंद कर देता है, तो वहाँ पे ग्रोथ है। पर आइडली कैंसर आपकी बॉडी का ही एक डिफेंस मैकेनिज्म है, but in a negative manner. लेकिन कैंसर में ना तुलसी बहुत अच्छा काम करती है।